नमस्कार दोस्तों, the exam hacker channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम लोग UPPSC के 2019 के GS-4 के जो क्वेश्चंस हैं उसको हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो आज के वीडियो में हम लोग देख लेते हैं कौन सा प्रश्न को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं discuss the functions of attitude, अभिवृत्ति के प्रकारों का विवेचना कीजिए। इसमें आपसे पूछा है कि फंक्शन ऑफ attitude को आपको डिस्कस करना है। ये 8 नंबर का क्वेश्चन है, इसका मतलब आपको 125 वर्ड में इस क्वेश्चन का आंसर देना है। तो दोस्तों, आपने सुना होगा कि जैसे कोई बोलता है कि मेरे को एप्पल पसंद नहीं है, मेरे को क्रिकेट खेलना पसंद नहीं है, मेरे को मूवी देखना पसंद है, मेरे को मान लो रमेश पसंद नहीं है, वो बहुत ही बोरिंग है, ऐसा समथिंग आपने सुना होगा। तो जारे, तो ये सारे जो पसंद और नापसंद की चीज़ें हैं ये किससे आती है? attitude से आती है। आपका यदि पॉजिटिव attitude होगा किसी भी पर्सन या किसी भी थिंग्स में तो वो उसको आप लाइक करोगे। तो पॉजिटिव attitude होंगे तो उसको आप लाइक करोगे, नेगेटिव attitude होंगे तो उसको आप डिसलाइक करोगे। तो देख लेते हैं attitude होती क्या है। तो attitude मतलब है दोस्तों negative and positive feeling towards a person, object, ideas, environment and बहुत सारे। यानी attitude का मतलब है आप जो फीलिंग कर रहे हो, नेगेटिव फीलिंग कर रहे हो या पॉजिटिव फीलिंग कर रहे हो किसी पर्सन, ए बी सी कोई भी पर्सन है या ऑब्जेक्टिव कोई भी ऑब्जेक्ट है या कोई आइडियाज़, जैसे बोलोगे चीटिंग मेरे को पसंद नहीं है, कोई आइडियाज़ या इन्वायरमेंट, आप बोलोगे कि मेरे को फॉरेस्ट पसंद नहीं है, मेरे को रिवर पसंद नहीं है या मुझे रिवर पसंद है। तो जो आपकी फीलिंग है नेगेटिव और पॉजिटिव फीलिंग किसी भी चीज़ के अगेंस्ट में, तो वही attitude कहलाता है। ठीक है, तो attitude क्या कहलाता है? नेगेटिव और पॉजिटिव जो फीलिंग होती है टुवर्ड्स किसी पर्सन या ऑब्जेक्ट, आइडियाज, इन्वायरमेंट, उसको बोलते हैं attitude. यदि आपको कोई फीलिंग नहीं हो रहा है, आप बोलते हो ना कि मेरे को क्या फ़र्क पड़ता है, वो कुछ भी करे, ठीक है, तो यहाँ पे आपको ना आप लाइक कर रहे हो ना डिसलाइक कर रहे हो, तो वहाँ पे ये क्या हो गया, न्यूट्रल attitude, attitude आएंगे। आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे आ, कुछ भी हो जाए, यानी कि गलत भी हो या सही भी हो, आपको कोई फीलिंग नहीं होता, तो वहाँ पे न्यूट्रल attitude हो गए। तो ये रहा दोस्तों attitude. एग्जाम्पल तौर पे आप देखें तो जैसे I hate the idea of cheating, यदि आपको ऐसा लगता हो कि आइडिया ऑफ चीटिंग गलत है तो इसका मतलब है आपका negative attitude towards cheating, cheating idea के खिलाफ आपको नेगेटिव attitude है। या आप जैसे एग्जाम्पल और लोगे कि I do not like I do not like cricket, cricket मुझे पसंद नहीं है। तो यहाँ पे आपको नेगेटिव attitude क्रिकेट के अगेंस्ट हुआ, क्रिकेट आपको अच्छा नहीं लगता, नेगेटिव फीलिंग हुई, तो नेगेटिव attitude हो गए, ठीक है। तेरह दोस्तों attitude. अब देख लेते हैं फंक्शन, जो क्वेश्चन पूछा है कि functions of attitude, इनके जो कार्य हैं, अभिवृत्ति के कार्य कौन-कौन सी हैं। तो एक डेनियल कार्ट महोदय थे, उनने attitude के जो फंक्शन थे उसको फोर ग्रुप में डिवाइड किया है। पहला नॉलेज फंक्शन, दूसरा वैल्यू एक्सप्रेशन फंक्शन, तीसरा ईगो डिफेंसिव फंक्शन, चौथा एडजस्टमेंट फंक्शन। अब देखो attitude क्या है, नेगेटिव और positive feelings toward the things. तो ये जो फीलिंग्स है, नेगेटिव और पॉजिटिव फीलिंग्स है या attitude है, वो क्या-क्या कार्य करते हैं। तो पहला नॉलेज का कार्य करते हैं। तो नॉलेज फंक्शन का मतलब है कि attitude towards acquiring the knowledge. यदि कोई भी नॉलेज को आप एक्वायर करना चाहते हो तो कैसा attitude है। यदि मान लो मैथ के प्रति आपका attitude पॉजिटिव है, इसका मतलब आप मैथ में इंटरेस्ट लोगे और मैथ आपका स्ट्रांग होगा। यदि मैथ के प्रति नेगेटिव attitude है तो आप बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दोगे उनको पढ़ने में और आपका मैथ वीक होता जाएगा। तो यहाँ पे एक्वायरिंग नॉलेज आपके attitude टुवर्ड्स एक्वायरिंग नॉलेज इन नॉलेज फंक्शन में आता है। जैसे आप प्रोग्रामिंग यदि पसंद करते हो तो प्रोग्रामिंग की जो भी वर्कशॉप होंगे उसमें आप पार्टिसिपेट करोगे, ठीक है। तो और attitude क्या करता है, प्रोवाइड्स मीनिंगफुल नॉलेज। Attitude आपको पॉजिटिव नेगेटिव जो भी attitude होंगे उससे क्या होंगे, मीनिंगफुल नॉलेज होंगे टुवर्ड्स पर्सन थिंग्स, या जो भी है जिसके प्रति आप डिसलाइक या लाइक करते हो वो मीनिंगफुल आपको नॉलेज आपको होगा। और ये जो नॉलेज होंगे वो प्रेडिक्ट करेंगे व्हाट जो फ्यूचर में क्या होने वाले हैं। जैसे आपके पास नॉलेज एक्वायर हो गया तो आप कुछ प्रेडिक्ट कर सकते हो कि फ्यूचर में गलत होगा या सही होगा। तो attitude का यहाँ पे फंक्शन है, नॉलेज एक्वायर करने में हेल्प करती है नॉलेज फंक्शन। दूसरा है value expression function. Value expression का फंक्शन मतलब है some attitude use to express their own image. जैसे मान लो आप कभी ट्रेन में सफ़र कर रहे होंगे तो आपको पता होगा कि दो बंदे बात कर रहे हैं, तो एक बंदा से पूछा नहीं जाता कि आपके पास कार है कि नहीं, आपके पास गाड़ी है कि नहीं, लेकिन फिर भी वो क्या बोलता है कि मैंने अपनी कार से आज छुड़वाया हूँ स्टेशन तक। यानी कि वो बताना चाहता है, अपने को एक्सप्रेस करना चाहता है कि मेरे पास कार है। तो यहाँ पे क्या है, attitude क्या होती है, वैल्यू एक्सप्रेशन में भी हेल्प करती है। किसी की आ, किसी पास क्या है या कैसा सोच है, जैसे मटेरियलिस्टिक सोच है या सिंपल सोच है, तो वो भी वैल्यू एक्सप्रेशन में हेल्प करता है। जैसे यदि सिंपल सोच होगी तो अपने आप को नहीं बताएगा कि मेरे पास कार है कि क्या है, वो कुछ भी एक्सप्रेस नहीं करेगा, जितना आप पूछ रहे हो उतना ही जवाब देगा। लेकिन कुछ लोग होते हैं जो अपने आप, जो अपनी इमेज है उसको एक्सप्रेस करने के लिए अपने attitude को शो करते हैं, तो वैल्यू एक्सप्रेशन फंक्शन होती है attitude की। फिर देखो तीसरी जो टाइप के फंक्शन है ego defensive function. Ego defensive function का मतलब है कि जो उनके पास जो फीलिंग है उसको छिपाने के लिए वो कुछ नया attitude या नया फीलिंग उजागर करते हैं, अपने आप को छिपाते हैं, ईगो डिफेंसिव करते हैं, डिफेंस करते हैं अपने आप को, इमेज को। यानी पॉजिटिव और negative attitude showing to protect their own limitation और इमेज। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे यदि मान लो आ, आपको चेस खेलना, आपको चेस खेलना नहीं आता, लेकिन दोस्त पूछ रहे हैं कि चेस खेलोगे, तो आप बोलोगे नहीं मेरे को चेस नहीं पसंद है। ठीक है, लेकिन आपका लिमिटेशन है कि आप चेस खेल ही नहीं पाते हो, आपको चेस खेलना नहीं आता, लेकिन आप अपनी इमेज को छुपाने के लिए आप जो attitude आप दिखा रहे हो, बोल रहे हो कि नहीं मैं चेस नहीं पसंद करता, मुझे चेस नहीं पसंद है, तो ये जो attitude है ये ईगो डिफेंसिव फंक्शन में आएंगे। ठीक है, तो अपनी इमेज को छुपाने के लिए जो attitude यूज़ करते हैं वो ईगो डिफेंसिव होते हैं। अपने इमेज को दर्शाने के लिए जो attitude होते हैं वैल्यू एक्सप्रेशन होते हैं, और नॉलेज को एक्वायर करने के लिए जो attitude होते हैं वो नॉलेज फंक्शन, हाँ, यहाँ पे नॉलेज फंक्शन रोल अदा करते हैं। फिर चौथे टाइप का जो फंक्शन है attitude का वो है एडजस्टमेंट फंक्शन। ठीक है, ये है positive and negative feelings toward the pleasurable and rewardable person, object, things and environment. देखो आपको किसी भी चीज़ के प्रति पॉजिटिव attitude होंगे, किसी चीज़ के प्रति नेगेटिव attitude होंगे, तो जो नेगेटिव और पॉजिटिव attitude होते हैं वो एडजस्टमेंट फंक्शन में आते हैं। जैसे नेगेटिव attitude आप करोगे अनप्लीजेंट जो पर्सन होंगे, जो बोरिंग पर्सन होंगे, उसके प्रति आप नेगेटिव attitude करोगे। ठीक है, और जो अच्छे पर्सन होंगे, जो आपको पसंद आते होंगे, आपकी बातों को अच्छा बोलता होगा या आपको दुखी नहीं करता होगा उन, या जो आप जो प्लीजेबल पर्सन है या कुछ आपको गिफ्ट देता होगा उसको आप लाइक करोगे। तो ये जो attitude आते हैं, ये जो फंक्शन attitude का काम करते हैं वो एडजस्टमेंट फंक्शन में आते हैं, जो ए attitude. ठीक है, तो ये चार टाइप के फंक्शन attitude का होता है दोस्तों, आ, जो अभी हम डिस्कस किए, knowledge function, value expression function, ego defensive function, adjustment function. और आज हम लोग वीडियो में देखें कि attitude होती क्या है और attitude के फंक्शन क्या होते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। I hope यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा था वही हम लोग डिस्कस किए हैं। यदि आपको लगता है कि यहाँ पे कुछ गलत या आ, कुछ और पॉइंट को आप ऐड करना चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट करके आप ज़रूर यहाँ पे बताइए, और वीडियो कैसा लगा वो भी आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ। Thank you.